अस्सलाम वालेकुम, here is Mohammad Sadar Khan और आप देख रहे हैं SadarKhan_TV चैनल। जी आज की वीडियो हमारी बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट वीडियो है, जिसको आप लोग मुकम्मल वीडियो देखेंगे, कंप्लीट वीडियो देखेंगे। याद रखिए यार, आप अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से कुछ ऐसी वीडियोस बता दी जाती हैं जो फेक वेबसाइट, फेक वीडियोस और प्रॉपर यानी कि प्रॉपर हमें जो है नेगेटिव पॉइंट की तरफ लेके जा रही होती हैं, लेकिन हम क्या करते हैं, हम उस पॉलिसी को, उस वीडियो को 19 से 20 मिनट, अगर आधा घंटा भी देखना पड़ता है या एक घंटा भी देखना पड़ता है, तो हम उसको वन बाय वन तमाम पॉइंट्स देखते हैं। तो उसमें क्या होता है, एंड पे फाइनली हमें उसमें कोई कंक्लूजन नहीं निकलता, इसका नेगेटिव कंक्लूजन निकलता है, उसकी कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं होती, वो लोग कुछ व्यूज़ लेने के लिए कर रहे होते हैं। तो आज की वीडियो आपसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आपने कंप्लीट देखनी है, अच्छे तरीके से देखनी है और इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से ज़रूर आपको रिज़ल्ट मिलेगा और आइंदा साल आपकी इंशाल्लाह ज़रूर आपकी कुर्बानी होगी और आपकी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक मनपसंद कुर्बानी, यानी कि आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कुर्बानी कर सकेंगे। तो ये वीडियो आपने अच्छे से देखनी है, कंप्लीट देखनी है, ताकि इसमें जो भी पॉइंट्स हों उसको आपने फॉलो करना है और आप इजी से नेक्स्ट ईयर आप जो है वो कुर्बानी कर सकते। इसमें कुछ वजूहात हैं जिसकी बिना पे हम जो है वो कुर्बानी नहीं कर सके, उसमें वो कौन से हो सकते हैं, क्या आप मकरूज़ हैं और आइंदा साल भी आप यानी कि मकरूज़ ही रहेंगे और आप कुर्बानी नहीं कर सकते, या फिर क्या आप बेरोज़गार हैं और रोज़गार की तलाश कर रहे हैं जिसकी वजह से आप कुर्बानी नहीं कर सके, क्या आपकी माहाना आमदनी कम है और आप जो है इस वजह से यानी कि आप कुर्बानी नहीं कर सके, या फिर आप मुलाजमत करते हैं और आपकी सैलरी कम है तो आप कुर्बानी नहीं कर सके। ये हमारी बेसिक सी चंद सी वजूहात हैं जिसकी बिना पे हम यानी कि जो है हमारा रियल सा वे है कि कुर्बानी नहीं कर सके। तो इसका कंक्लूजन मैंने एक छोटा सा निकाला है जिसके ज़रिए हम प्रॉपर तरीके से हम इस सोल्यूशन को निकाल सकते हैं। जी इसमें आपने करना क्या है, डेली बेसिस पे आपने थर्टी रुपीज़ कलेक्ट करने हैं। अगर आप थर्टी रुपीज़ कलेक्ट करते हैं तो आपके सालाना यानी कि तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं साल में, और आप अगर तीस रुपये डेली के जमा कर रहे हैं तो दस हज़ार नौ सौ पचास रुपये, दस हज़ार नौ सौ पचास रुपये अगर आप तीस रुपये डेली के करते हैं। इसी तरह अगर आप चालीस रुपये करते हैं तो चौदह हज़ार छः सौ रुपये ये आपकी कलेक्शन होगी, जो कि साल के बाद आप चौदह हज़ार छः सौ में अच्छी कुर्बानी कर सकते हैं। अगर आप पचास रुपये डेली के करते हैं तो अठारह हज़ार दो सौ पचास रुपये, जी अठारह हज़ार दो सौ पचास रुपये बनते हैं, जो कि यानी कि आप अच्छी कुर्बानी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप आपकी आमदनी थोड़ी अच्छी है, आप डेली बेसिस पे वन थाउजेंड अर्न कर रहे हैं या फिर मंथली बेसिस के हिसाब से भी आपकी जो है वो अबव थर्टी यानी कि थर्टी के राउंड अबाउट अगर आपकी पे है तो आप क्या करें, आप सिंपली उसमें हंड्रेड रुपीज़ पर डे और three hundred three thousand rupees per month आप उसमें कलेक्ट करते जाएँ, सेव करते जाएँ, तो फाइनली आपके बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये बनते हैं, जिसकी आप बहुत अच्छे से कुर्बानी कर सकते हैं और अपने तमाम जो यानी कि ये सोर्सेज हैं ये आप अवेल कर सकते हैं। आप जॉब से सेव करना चाहिए, जब आपकी पे आती है तो आप उसमें से उस कलेक्शन के हिसाब से यानी कि तीस रुपये या फिर चालीस रुपये, पचास रुपये, उस हिसाब से आप तीस दिन के एक्सपेंसेस निकाल लें तो वो आप अकाउंट में ही छोड़ दें या फिर उनको निकाल के एक सेव यानी कि स्पेस पे आप उसको सेव करते जाएँ। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो यानी कि जानवर लेके छोड़ देते हैं। हाँ ठीक है, वो जानवर वाली बात भी अच्छी है, लेकिन कुछ लोगों के पास नहीं होते यानी कि उसको चारा डालने के या यानी कि उसकी देखभाल करने के वसाइल नहीं होते। तो आपके लिए ये मैं बहुत ही सिंपल सी टिप लेके आया हूँ। इंशाल्लाह अगर आप ये प्रोसेस, इस टिप को फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह आइंदा आने वाले साल में आपको शर्मिंदगी का सामना नहीं करना पड़ेगा।